वीडियो के इस पार्ट में आपका स्वागत है। चलो स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली जो आप लोगों ने सवाल पूछे हैं उनसे। पहला सवाल है प्रवीण कुमार जी का। मेरे मित्र को मोर्टेलिटी कम हो गई है, 30% पर है, मोटापा बढ़ रहा है, आवाज़ भी थोड़ी सी भारी हो गई है, कृपया मेरे मित्र को उपाय बताएं। देखिए, पहली चीज़ तो आपका जो मित्र है उसको बोलिए वो खुद वीडियो देखे, खुद अपना कमेंट करे। भाई एक अडल्ट इंसान है, मोर्टेलिटी मतलब ऑब्वियसली अडल्ट इंसान है तभी ये सारी चीज़ें आप चेक करवा रहे हो। कोई बच्चा तो है नहीं कि बच्चे के बिहाफ में आप लोग बात करो। तो अपने फ्रेंड को बोलिए मेरा जो वीडियो है उनके साथ में शेयर करिए, उनको बोलिए मेरे वीडियोस देखें। उसके बाद अगर उनको कुछ चीज़ समझ में नहीं आती है, कोई उनका सवाल है, तो वो आराम से निश्चिंत होके कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, दूसरे के बिहाफ में सवाल पूछना, वो भी सेक्सुअल एक्टिविटी और सेक्सुअल वाली प्रॉब्लम पे या सेक्सुअल ऑर्गन से रिलेटेड प्रॉब्लम पे, I don't think it's a good thing. ठीक है, अगला सवाल है नवनीत सिंह का, #myquestion, ma'am sex के बाद पेनिस में स्वेलिंग हो जाती है। देखिए एक चीज़ समझिए, सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान जैसे ही आपकी बॉडी में एक्साइटमेंट आता है, जैसे ही आपका पेनिस इनलार्जमेंट होना चालू होता है, उसमें आपका जेनाइटल ऑर्गन की तरफ आने वाला जो ब्लड फ्लो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। जैसे ही आप इजैकुलेट करते हैं आपका शरीर से वीर्य बाहर निकल जाता है, उसके बाद सडनली आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। जैसे ही ब्लड सर्कुलेशन में ये चेंज आता है, ज़्यादातर लोगों को सेक्स की एक्टिविटी के बाद में थोड़ा हल्का माइनर पेन होता है और ये नेचुरल है, ये फिजियोलॉजिकल पेन है। हल्का पेन होता है, मतलब उसमें आपको ऐसा लगेगा नहीं कि बहुत ज़्यादा पेन है, लेकिन हल्का सा होता है। दूसरा एक और रीज़न होता है कि मान लीजिए आपके शरीर में जो सीमन बना था वो था 3 ml या 4 ml, जितना भी था वो इतना अमाउंट में था, लेकिन आपका जो इजैकुलेशन हुआ वो थोड़ा सा कम हुआ, 2 ml ही हुआ। तो जो 2 ml जो सीमन जो अंदर रह जाता है कभी कभी उसकी वजह से, क्योंकि बॉडी उसको भी बाहर निकालना चाहती है, तो हल्का स्पाज्मोटिक, हल्का ऐठन जैसा पेन आता है। ये नेचुरल है, तो आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है, कंप्लीटली नॉर्मल चीज है। अगला सवाल है be real, #myquestion। देखिए माई और क्वेश्चन, इसके बीच में गैप आपको नहीं लगाना है, डायरेक्टली लिखना है #myquestion। आप ये फोटो में देख सकते हैं, जैसे ही आप #myquestion लिखते हैं तो वो हल्का सा ये ब्लू कलर का हो जाता है, तो वो अलग से हाईलाइट हो जाता है। तो प्लीज इस चीज का ध्यान रखिए। इस बार तो मैंने सभी सवाल ले लिए हैं जिनके आगे भी हैशटैग आपने लगाया था। नेक्स्ट टाइम के लिए मैं केवल वही सवाल लूंगी जिनके आगे प्रॉपर #myquestion लगा होगा, तो प्लीज इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखिए। बी रियल ने सवाल पूछा है, ma'am how to overcome from premature ejaculation, hope you give the answer. मैं पूरी कोशिश करना चाहती हूँ आपको आंसर देने की, लेकिन प्रीमेच्योर इजैकुलेशन होना, इरेक्टाइल डिसफंक्शन होना, ये एक बहुत लंबी चौड़ी डिसीज है। मैं इससे रिलेटेड वीडियो बना सकती हूँ, लेकिन 2 मिनट में आंसर देना प्रॉपर नहीं है। I am so sorry, मैं पर वीडियो डेफिनेटली बनाऊंगी प्रीमेच्योर इजैकुलेशन के ऊपर, थोड़ा सा वेट करिए प्लीज। अगला सवाल बहुत अच्छा है। एल्विस फर्नांडिस ने सवाल पूछा है, जो शायद बहुत सारे लोगों का सवाल होगा, लेकिन वो पूछने की हिम्मत नहीं कर पा रहे, पर ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। इन्होंने सवाल पूछा है, मैम मैंने मस्टरबेशन को कंट्रोल किया 1 महीने के लिए, 1 महीने तक किसी प्रकार की कोई सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं है, मस्टरबेशन नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन उसके बाद में अगले दिन बहुत ही गंदा सपना आया। कुछ भी एक सपना आ सकता है, विजुअल ड्रीम्स आना, सेक्सुअल ड्रीम आना, कोई एबनॉर्मल चीज़ नहीं है, आ जाते हैं कई बार। तो गंदा सपना आया और मेरा स्पर्म या फिर नाइटफॉल हो गया, मैम मैं क्या करूं या फिर कैसे कंट्रोल करूं? देखिए, स्पर्म जो बनते हैं बॉडी में, उसकी जो नॉर्मल साइकिल होती है वो 15 से लेके 20 दिन तक की होती है। यानी कि आपका जो पूरा सीमन बनना चाहिए, जो पूरे स्पर्म बनने चाहिए, हेल्दी नहीं, हेल्दी बनने की साइकिल है वो तो 90 डेज की है, लेकिन जो एक रेगुलर साइकिल है जिसमें वो मैच्योर होते हैं वो 15 से लेके 20 दिन तक की होती है। तो आपके शरीर में जो आपका सीमन बनता है वो हर 15 से 20 दिन में नया बन जाता है। कई बार सीमन जब ज़्यादा बनता है तो उसके प्रेशर के कारण आपको नाइटफॉल हो सकता है। तो अगर आपको महीने में एक बार, महीने में मैक्सिमम 2 बार, क्योंकि 15 से 20 दिन तक की साइकिल है, महीने में 2 बार किसी प्रकार की सेक्सुअल अर्ज के कारण, कोई सेक्सुअल मूवीज के कारण या कोई सेक्सुअल थॉट के कारण आपको नाइटफॉल हो जाता है, तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये हेल्दी नाइटफॉल कहलाता है। आप अपने दिमाग को कंट्रोल करने के लिए, आप अपने थॉट प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए मेडिटेशन, एक्सरसाइज वगैरह ट्राई कर सकते हैं, लेकिन आप सिक नहीं हैं, आप इल नहीं हैं, आपको कोई बीमारी नहीं है। जब भी कोई बोलता है कि स्वप्न दोष बीमारी है, जब भी आपको बोला जाता है कि नाइटफॉल बीमारी है, क्योंकि मैं भी अक्सर काफी सारे वीडियोस में ये बोलती हूँ, उसका मतलब होता है कि आपको हर दूसरे दिन नाइटफॉल हो रहा है या महीने में आपको 15 से 20 बार नाइटफॉल हो रहा है। कुछ लोग तो कमेंट आपने देखे होंगे, आप मेरे वीडियोस के नीचे कमेंट देख पढ़ सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कोई किसी व्यक्ति को पर डे नाइटफॉल की आदत हो जाती है कि पर डे रात में होना ही होना है। इसका मतलब है कि आपका दिमाग में थॉट प्रोसेस बहुत ही गंदे इकट्ठे हो गए हैं। दूसरा, आपका अपनी सेक्सुअल डिजायर के ऊपर कंट्रोल कम हो गया है। तो अगर किसी व्यक्ति को इस तरीके का नाइटफॉल है तो फिर वो प्रॉब्लम वाली कैटेगरी में आता है। लेकिन 15 दिन में, एक महीने में, या कभी कभार किसी सेक्सुअल एक्साइटमेंट के कारण, जैसे मान लीजिए एग्जांपल देती हूँ, किसी की शादी होने वाली है, वो अपनी फियांसी से बात कर रहे हैं, उनकी कोई सेक्सुअल बातें चल रही है, वो बातें उनके दिमाग में अटक गई, क्योंकि अभी फियांसी हैं तो डेफिनेटली थोड़ी सी नॉटी और थोड़ी सी किंकी वाली बातें हो सकती हैं, तो वो बातें दिमाग में हो गई। अब रात में उसके बाद बात करने के बाद आप सो गए तो दिमाग के अंदर तो वही चीज़ चल रही है, प्रोसीजर चल रहा है, तो फिर ऐसे कंडीशन में नाइटफॉल हो जाना कोई एबनॉर्मल नहीं होता। पर डे नाइटफॉल हो रहा है या एटलीस्ट कम से कम आपको एक महीने में 15 बार तक नाइटफॉल हो जाता है तो ये प्रॉब्लम वाली बात है। अगर उससे कम होता है तो कभी कभी थोड़ी प्रॉब्लम की स्टार्टिंग है, लेकिन 15 दिन में एक बार नाइटफॉल हो रहा है तो आपको किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपने पूछा है कंट्रोल कैसे करें। अगर आप चाहते हैं वो भी आपको ना हो तो आपको डेफिनेटली अपने थॉट प्रोसीजर को कंट्रोल करना पड़ेगा, आपके दिमाग में जो विचार चलते हैं उसको कंट्रोल करना पड़ेगा। विचारों को कंट्रोल करने का एक ही तरीका होता है, मेडिटेशन करना, उसके अलावा कोई तरीका नहीं है। किसी मेडिसिन से आपके विचार कंट्रोल नहीं हो सकते। केवल आप अच्छा सोचें, आपकी संकल्प शक्ति दृढ़ हो, आपका जो फोकस है, जो आपका संकल्प है वो एक निश्चित चीज पे रहे और दिमाग में जितनी चीजें घुसती हैं, क्योंकि हम पूरे दिन भर हमारी लाइफ स्टाइल आजकल इस तरीके की हो गई है कि सेक्सुअल कंटेंट तो हमारे दिमाग में ना चाहते हुए भी घुसते हैं। टीवी के ऊपर आ रहे हैं, वीडियोस इस प्रकार के बन रहे हैं, यूट्यूब पे ढेर सारे वीडियोस आपको अवेलेबल हैं, लोग बातें इस तरीके की करते हैं, जोक्स भी यही फॉरवर्ड करते हैं आजकल। तो दिमाग में आजकल हर तरीके से चारों तरफ से आपको सेक्सुअल थॉट ही दिमाग के अंदर आ रहे हैं। तो आपको केवल अगर आप चाहते हैं कि आपको नाइटफॉल बिल्कुल ना हो तो आपको ये सारी चीजें कंट्रोल करनी पड़ेंगी। इसको कंट्रोल करने का एक ही तरीका है, संगति सुधारना अपनी और मेडिटेशन करना, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। ये सवाल बहुत इंटरेस्टिंग था और डेफिनेटली बहुत सारे लोगों का सवाल होगा, लेकिन पूछने की हिम्मत गिने चुने लोग करते हैं। वेल डन, बहुत ही अच्छा सवाल आपका। अगला सवाल है राजू शर्मा का, हाँ, हैशटैग my question. इन्होंने भी हैशटैग के आगे गैप दिया, फिर माई लिखा, फिर गैप दिया, फिर क्वेश्चन दिया। आप देख सकते हो इनका जो हैशटैग my question है वो ब्लू कलर का नहीं हुआ। इस बार मैंने ले लिया है, अगली बार से मैं इस तरीके के सवाल नहीं लूंगी। मैडम प्लीज प्रोस्टेट इनलार्जमेंट और उसके बारे में वीडियो बनाइए। डेफिनेटली आपका जो आपने विचार दिया, आपने जो टॉपिक दिया है वो बहुत अच्छा है। मैं डेफिनेटली प्रोस्टेट इनलार्जमेंट के ऊपर और प्रोस्टेट से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स होती हैं उसके बारे में वीडियो डेफिनेटली बनाऊंगी। रिंकू शरण ने सवाल पूछा है हैशटैग मैम। आपको हैशटैग मैम नहीं लिखना है, आपको हैशटैग my question लिखना है। स्पर्म काउंट के लिए पतंजलि यौन चूर्ण ठीक है या नहीं, कोई मेडिसिन प्लीज बताएं। देखिए स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए बहुत सारी मेडिसिन मार्केट में अवेलेबल है। आप पहली बात तो डॉक्टर से मिलिए, प्रॉपर चेकअप कराइए कि आपका स्पर्म काउंट कम क्यों है। मैंने अपने पुराने वीडियोस बनाए हैं जिसमें मैंने स्पर्म काउंट किस वजह से कम हो जाते हैं, ओलिगोस्पर्मिया यानी कि स्पर्म का कम होना किस वजह से होता है, मैंने डिटेल में डिस्कशन किया है। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप प्लीज उस वीडियो को देखिए। क्योंकि आप कोई पाउडर लेंगे लेकिन उसमें विटामिन ई नहीं है तो भी आपका स्पर्म नहीं बढ़ेगा। हो सकता है आपको बी कॉम्प्लेक्स की कमी हो, हो सकता है आपकी बॉडी में कैल्शियम ना हो, क्योंकि स्पर्म के जो मैचुरेशन होता है उसके लिए कैल्शियम का डोज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बॉडी में। तो हो सकता है आपको कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो, इस वजह से आपके स्पर्म मैच्योर नहीं हो रहे हैं। बहुत सारे रीजन होते हैं। हो सकता है आपको नाइटफॉल बहुत ज़्यादा हो रहा हो, हो सकता है आपको वेरिकोसील हो जिसकी वजह से आपको ओलिगोस्पर्मिया हो रहा हो। तो प्लीज़ एक चूर्ण मत लीजिए, डॉक्टर से मिलिए, कंसल्ट करिए, वो आपका फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे पहली चीज़ तो। दूसरी चीज़ वो आपका टेस्ट करवाएंगे, सीमन एनालिसिस, उसमें जो प्रॉब्लम आएगी उसके अकॉर्डिंग आपका ब्लड टेस्ट हो सकता है, अल्ट्रासाउंड हो सकता है। उसमें जो प्रॉब्लम आइडेंटिफाई होगी, जो डायग्नोसिस बनेगा कि आपके स्पर्म क्यों कम है, उसके आधार पर आपका ट्रीटमेंट होगा। प्लीज कोई भी मार्केट में आने वाले खुद से चूज करके मत खरीदिए भाई, ये कोई सब्जी नहीं है कि आप बिना डॉक्टर से बात करे खरीद लें। भले ही आयुर्वेदिक मेडिसिन है लेकिन इनके साइड इफेक्ट होते हैं, बिल्कुल होते हैं आयुर्वेदिक मेडिसिन के साइड इफेक्ट। प्लीज डॉक्टर से कंसल्ट किए बिना कोई भी पाउडर, कोई चूर्ण मत लीजिए। सॉरी, मैंने अपना मोबाइल लॉक कर दिया, मेरे मोबाइल में बड़ी दिक्कत है यार। हाँ, अगला सवाल है, हाँ रिंकू का हो गया। आफ्ताब बलम शेख, इन्होंने भी लिखा है हैशटैग माई, उसके बाद कैप दिया क्वेश्चन, क्या पुरुष का पेनिस बड़ा हो सकता है? क्या मार्केट में इसका प्रोजेक्ट है गलत? मार्केट में इसका प्रोजेक्ट है गलत है या सही है? मैंने एक बार बताया था पहले, पेनिस का साइज पहली बात तो आपको बड़ा करना क्यों है, ये सवाल अपने आप से पूछिएगा, क्या इसकी जरूरत है? क्या आप अपनी नाक बड़ी करने की कोशिश करोगे? क्या आप अपनी उंगलियां बड़ी करने की कोशिश करोगे? क्या आप अपने कान बड़े करने की कोशिश करोगे? तो जब आपको अपनी नाक, कान, इन सब से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो पेनिस का जो साइज है वो बहुत ही सही है, वो एक्यूरेट है, सही है। हर व्यक्ति के जो पेनिस का साइज होता है वो उसकी हाइट के अकॉर्डिंग होता है, क्योंकि हमारे शरीर के जितने ऑर्गन हैं जो हाइट है उसके अकॉर्डिंग होती है। मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी हाइट 5 फुट है लेकिन आपके हाथ 4 फुट के हों, ऐसा नहीं हो सकता। हर चीज भगवान ने एक प्रपोर्शन में बना रखी है, तो पेनिस का साइज भी उसी के अकॉर्डिंग होता है। तो मार्केट में जितने भी प्रोडक्ट आते हैं, क्योंकि कोई भी अच्छी कंपनी प्रोडक्ट नहीं निकालती, केवल जो पॉर्न वेबसाइट होती है उस पर ये ऊट पटांग प्रोडक्ट मिलते हैं, और क्योंकि वो आपकी इस मेंटेलिटी का फायदा उठाते हैं। तो प्लीज़ ये सारे फालतू के प्रोडक्ट जितने भी ये जो मेडिसिन आती है आप उसका इस्तेमाल मत करिए, ये बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती हैं। यदि आपको कोई प्रॉब्लम है किसी भी प्रकार की, आपको लगता है कि कोई आपको जेन्युइन कोई प्रॉब्लम है आपको, तो प्लीज़ डॉक्टर से मिलिए, एक बार चेकअप कराइए। अगर चेकअप में कुछ प्रॉब्लम निकलती है तो ही आप डॉक्टर के बताए अनुसार ट्रीटमेंट लीजिए। मार्केट में आने वाले, क्योंकि कोई अच्छी कंपनी नहीं निकालती, हिमालय का कोई प्रोडक्ट नहीं है, हिमालय इतनी बड़ी कंपनी है, डाबर का कोई प्रोडक्ट नहीं आता जो कि पेनिस इनलार्जमेंट के लिए बात करे, साइज बढ़ाने के लिए बात करे। सेक्सुअल फिटनेस के लिए प्रोडक्ट आते हैं क्योंकि सेक्सुअल फिट होना इंसान की नेसेसिटी है, वो ज़रूरत है। लेकिन पेनिस इनलार्जमेंट बकवास का सवाल है। नाक बढ़ाओगे क्या करोगे बताओ ना मुझे तो। अब किसी व्यक्ति की गर्दन इतनी है तो इतनी है, आप सर्जरी से कॉस्मेटिक सर्जरी करवा के उसकी गर्दन बढ़ा सकते हो, लेकिन बढ़ाने से फायदा क्या? पेनिस के साइज को बढ़ाने से क्या फायदा? कोई मतलब नहीं। आप उसका शो तो मार्केट में शो तो करने वाले हो नहीं। I hope so, I don't know about you. <laughs> अगला सवाल है अशोक कुमार का, #myquestion, ma'am आप गवर्नमेंट में प्रैक्टिस कहाँ करती हो? देखिए अशोक कुमार जी, क्या आप अपनी सिस्टर को ये एडवाइस देंगे कि वो ओपनली अपने घर का एड्रेस, अपने घर का नंबर, अपनी क्लिनिक का, अपना ऑफिस का ओपनली सबको बताए? दोगे? नहीं दोगे तो फिर मैं भी किसी की बहन हूँ, मैं भी किसी की वाइफ हूँ, प्लीज ऐसे ऊटपटांग सवाल क्यों पूछ रहे हो? मेरे लिए मेरे सारे सब्सक्राइबर बहुत इंपॉर्टेंट हैं और मुझे विश्वास है कि मेरे ज़्यादा सब्सक्राइबर वास्तव में अच्छे लोग हैं, लेकिन क्यों ऐसे सवाल पूछ रहे हो? 10-12 लफंगे लोग मेरे क्लिनिक का एड्रेस पता करके मेरे घर क्लिनिक के सामने आ जाएंगे, ऊटपटांग सवाल पूछेंगे, ऊटपटांग हरकतें करेंगे, तो ये बेटर नहीं है ना, तो ये गलत चीज़ है। I hope आप प्लीज़ नेक्स्ट टाइम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। अगर आप अपनी सिस्टर को बोल सकते हो कि वो फेसबुक पे अपना एड्रेस सबके साथ शेयर कर दे, अपना नंबर शेयर कर दे, तो फिर मुझसे मेरा नंबर मांगिएगा, मुझसे मेरा एड्रेस मांगिएगा। यशवंत वैद्य ने सवाल पूछा है, आप वैद्य हो कि वैद्य हो पता नहीं, thank you, जो भी है आपका। अगर आप वैद्य होते तो शायद ये सवाल नहीं पूछते, I don't know. जो भी, अगर आप वैद्य हो तो भी बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो भी बहुत अच्छी बात है। मैम कुछ भी डाइजेस्ट नहीं होता, डेली मेडिसिन लेनी होती है, क्या करूँ? आपका अगर आपका डाइजेशन प्रॉपर नहीं है तो सबसे पहली चीज़ तो खाने में से जितनी भी ऑयली फूड होते हैं, पूड़ी पराठे, ये वाली चीज़ें आप बिल्कुल बंद कर दीजिए। पानी बॉईल करके पीना है, हमेशा के लिए नहीं, 15 दिन के लिए। 15 दिन के लिए आप पानी बॉईल करके पीजिए, कच्चा पानी जो होता है बिल्कुल बंद कर दीजिए। खाने में दूध के बने हुए पदार्थ, दूध, दही, छाछ, मट्ठा, पनीर, ये सारी चीज़ें बिल्कुल बंद कर दीजिए, आपको नहीं लेना है 15 दिन तक, ठीक है। इतना इन चीज़ों का ध्यान रखिए, दूध की सारी चीज़ें और चाय और कॉफ़ी 15 दिन के लिए आपको ये परहेज करना है। अब करना क्या है आपको, 15 दिन के लिए दिन में घड़ी देखकर टाइम खाना खाइए आप। सुबह जो भी आपका टाइम सेट है, 11 बजे, शाम को 7 बजे या रात को 8 बजे, जो भी आपका टाइम सेट है, 15 दिन के लिए कुछ ऐसा शेड्यूल बनाइए कि आपको घड़ी देखकर खाना खाना है। खाना खाने के बाद में चित्रकादी वटी, आयुर्वेद की एक मेडिसिन है, पेट के सभी रोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। चित्रकादी वटी 2-2 टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको प्रयोग करनी है। 15 दिन के लिए कोशिश करें कि हल्का गुनगुना पानी पीजिए। आप इतनी सी चीज़ करेंगे, 15 दिन के लिए ये डाइट फॉलो कर लेंगे तो आपका पेट बिल्कुल सही हो जाएगा, आपको डाइजेशन की जो भी प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी।
इसके बाद लास्ट सवाल है ना, Mahesh Rabadia, #myquestion, sex करते वक्त वीर्य जल्दी निकल जाता है, इसका कोई उपाय बताएं। ये जो सेक्सुअल वीकनेस के ऊपर मैं काफ़ी सारे वीडियोस बना चुकी हूँ, मेडिसिन भी बता चुकी हूँ, उसमें उपाय भी बता चुकी हूँ, फिर भी आप स्पेशली मुझसे पूछ रहे हैं तो मैं आपको यही बोलूँगी कि पहली चीज़ तो सेक्स को अवॉइड करिए। अगर आपको जल्दी वीर्य निकल जाता है तो आपको सेक्स कुछ समय के लिए अवॉइड करना है। कम से कम 2 से 3 महीने के लिए आपको सेलिबेसी यानी कि ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ेगा। किसी प्रकार से मस्टरबेशन नहीं करना है, किसी प्रकार से सेक्स नहीं करना है, किसी प्रकार की पॉर्न मूवी नहीं देखनी है, किसी प्रकार की अडल्ट मूवी नहीं देखनी है, और गलत चुटकुले, गलत दोस्तों की संगत, गलत किताबें, ये सब आपको छोड़नी पड़ेंगी। मतलब कंप्लीटली ब्रह्मचर्य का पालन आपको करना पड़ेगा। साथ में हेल्दी डाइट लीजिए। जितने भी जो वीर्य को बढ़ाने वाली चीज़ें होती हैं, यानी कि प्याज, लहसुन, जो मैंने अपने पुराने वीडियोस में बताई थी, उन सबको अवॉइड करिए, क्योंकि ये बहुत ही एक थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। लोगों को जब वीर्य जल्दी निकलता है तो वीर्य बढ़ाने की दवाई लेना चालू कर देते हैं, लेकिन उससे आपका वीर्य और जल्दी निकलने लगेगा। तो ये चीज़ का ध्यान रखिए, ब्रह्मचर्य का पालन करिए। जितनी सारी चीज़ें होती है, तीखे खटाई खाना, मिर्ची खाना, स्पाइसी फूड लेना, ये सब आप अवॉइड करिए। हल्का खाना खाइए, एक्सरसाइज रेगुलर करिए और ब्रह्मचर्य का पालन। फिर से बोलूंगी, अगर सेक्सुअल वीकनेस है तो ब्रह्मचर्य बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ब्रह्मचर्य केवल सेक्स को कंट्रोल करना नहीं है, ब्रह्मचर्य अपनी संकल्प शक्ति को कंट्रोल करना है। आपको अपने दिमाग को कंट्रोल करना पड़ेगा, थॉट प्रोसीजर को कंट्रोल करना पड़ेगा। गलत आदतें, जितनी भी प्रकार की गलत आदतें आप सोच सकते हैं, शराब पीना, सिगरेट पीना, लड़कियों को छेड़ना, सीटी बजाना, लड़कियों के बारे में मजाक करना, दोस्तों के साथ में फालतू की गप्पे मारना, सेक्सुअल जोक्स को, सेक्सुअल मूवीज को, क्लिप को फॉरवर्ड करना, देखना, ये सारी आदतें, क्योंकि ये भी अब्रह्मचर्य, ये भी सेक्स का एक पार्ट होते हैं। आयुर्वेद में जो सेक्स है वो 8 तरीके का बताया गया है। आपने सोचा भी नहीं होगा कि सेक्स के भी टाइप होते हैं, 8 तरीके के सेक्स बताए गए हैं। तो आपको ये सारी चीज़ें जो मैंने अभी आपको समझाई, ये सब आपको छोड़नी पड़ेंगी। कंप्लीट ब्रह्मचर्य का पालन करिए तो फिर आपकी ये जो वीर आपका जल्दी निकल जाता है उसमें आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। आपका संकल्प शक्ति दृढ़ होगी तो आपका वीर ऑटोमेटिकली रोकने की शक्ति भी आपकी बढ़ेगी। चलिए आज के लिए इतना ही। जितने सवाल मैंने इसमें हाईलाइट थे इस वीडियो में वो मैंने सारे कवर कर लिए हैं। आगे से अगर आपका कोई सवाल है तो प्लीज़ #myquestion लिखकर आप सवाल पूछ सकते हैं। मिलूंगी आपसे सोमवार में, तब तक के लिए stay healthy and be happy. Goodbye.